हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC CHSL परीक्षा 2023 के 15 मार्च थर्ड व फोर्थ शिफ्ट में पूछे गए जीके, जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, अब आप लोगों की एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चंस रिपीटेड हो रहे हैं, तो दोस्तों जो क्वेश्चंस रिपीटेड हो रहे हैं अगर आप उनका एनालिसिस करते हैं तो उन क्वेश्चन पर पूरी तरह से फोकस करने का प्रयास करें और उन टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बन रहे हैं उन क्वेश्चन को भी कवर करने का प्रयास करें ताकि आप लोग अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग 15 मार्च थर्ड व फोर्थ शिफ्ट में पूछे गए जीके, जीएस व करंट अफेयर्स के प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन जो कि थर्ड शिफ्ट में पूछा गया, अनुच्छेद 26 का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर होगा धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता से। मूल अधिकार के अंतर्गत आता है दोस्तों, आप लोग जानते हैं, हम लोग बराबर चर्चा कर चुके हैं। तो इसका सही आंसर होगा धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंचनजंगा पर्वत चोटी की ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई दोस्तों 8586 मीटर। जो लोग 8586 मीटर पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पतंग महोत्सव 2022 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा अहमदाबाद, गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंगापुर ओपन 2022 के विजेता कौन है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों पीवी सिंधु। जो लोग पीवी सिंधु पे अपना आंसर किए उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा त्यौहार असम में मनाया जाता है? दोस्तों दो बार ये पूछा जा चुका है, तीसरी बार पूछा गया है, इसलिए मैं बोलता हूँ दोस्तों काफ़ी क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं क्योंकि कोई एग्जाम कई शिफ्टों में हो रहा है। तो दोस्तों जिन टॉपिक से क्वेश्चन बनाने हैं उनसे दोस्तों इर्द गिर्द जो भी क्वेश्चन बन रहे हैं और रिपीट भी हो जाते हैं क्वेश्चन दोस्तों। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों बिहू त्यौहार। बिहू, जो लोग बिहू पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीपिका रेड्डी का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो ये कुचिपुड़ी से है। दीपिका रेड्डी कुचिपुड़ी से संबंधित है, जो कि कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का। कुचिपुड़ी पे जो लोग अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आईपीएल 2022 का विजेता कौन है? तो इसका सही आंसर होगा गुजरात टाइटंस। जो लोग गुजरात टाइटंस पे अपना आंसर किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज़ादी के 75वें वर्ष में गुजरात के कहाँ से अमृत महोत्सव का आगाज किया गया? तो ये साबरमती से किया गया था दोस्तों। जो लोग साबरमती पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। Next question, Singapore Formula One Grand Prix का खिताब किसने जीता? तो ये दोस्तों जीते थे Sergio Perez. Next question, Bharat में सोने की खदान, स्टेटिक जीके का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हम लोग बार बार कर चुके हैं इसको। भारत में सोने की खदान से संबंधित राज्य कौन सा है? तो दोस्तों कोलार खान है, जो कि कर्नाटक राज्य में है। जो लोग कोलार यानी कि कर्नाटक राज्य को अपना आंसर टिक किए उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कंप्यूटर के आउटपुट के बारे में बात किया जा रहा है तो कोलार दोस्तों मॉनिटर, प्रिंटर और भी चीज़ें दोस्तों जो कि आउटपुट से संबंधित होती है। इनपुट आउटपुट को हम लोग अलग अलग करते हैं दोस्तों। जो चीज़ हम काम करते हैं दोस्तों, जो चीज़ बाहर आती है यानी आउटपुट मतलब बाहर आना, इनपुट मतलब अंदर जाना। जैसे हम कीबोर्ड से कुछ भी लिख रहे हैं तो दोस्तों उससे कुछ निष्कासित नहीं हो रहा है कि और हम अंदर डाल रहे हैं डाटा को, तो हमारा इनपुट हो जाता है। ऐसे दोस्तों कॉमन सेंस निकल निकालें तो जो भी ऑप्शंस दिए जाएँ दोस्तों हमारे आंसर निकल आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? तो जबलपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। ध्यान दीजिएगा नर्मदा नदी पर। क्वेश्चन अगर रिपीट होता है दोस्तों तो नर्मदा नदी पूछा जाएगा इस बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो डोडा बेट्टा है, तमिलनाडु की पूछा जा रहा है दोस्तों। ये दक्षिण भारत की सेकेंड नंबर की है, फर्स्ट नंबर की भी ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वो अनाईमुडी है। पूछा जा सकता है कि घुमा के क्वेश्चन इस बार तमिलनाडु राज्य पूछ लिया गया, पिछली बार पूछा जा सकता है दोस्तों, यानी कि आगे जो शिफ्ट होंगे एग्जाम के उसमें पूछा जा सकता है दोस्तों कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, और पूरी संभावना है पूछी जाने की। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में प्रत्यक्ष कर बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नितिन गुप्ता के को किया गया है। जो लोग नितिन गुप्ता पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, IBM 365 किस जनरेशन की कंप्यूटर है दोस्तों? थोड़ा थोड़ा उसमें से आप लोग जानते हैं जो हाईलाइट थे प्रथम पीढ़ी से लेकर पांचवी पीढ़ी तक हम लोग उनको जानते हैं। और उसके अंदर से दोस्तों थोड़ा थोड़ा डाटा पूछा जा रहा है, तो इसलिए दोस्तों जो क्वेश्चंस बनते हैं उनको टॉपिक को आप समझने का प्रयास करिए और उनके इर्द गिर्द जो भी क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों नोट डाउन करके याद कीजिए। तो इसका सही आंसर होगा ये चतुर्थ पीढ़ी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुच्छेद 213 का संबंध किससे है? तो दोस्तों राज्यपाल को अध्यादेश बनाने की शक्ति से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैलाश सत्यार्थी से इस बार भी क्वेश्चन पूछा गया। कैलाश सत्यार्थी को नोबेल पुरस्कार अब पूछ लिया गया दोस्तों इस भी तो 2014 में मिला था। जो लोग 2014 को अपने आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, टॉपिक जितना फैलना चाहिए उतना फैल चुका है। अब जितने भी क्वेश्चन पूछे गए उनके इर्द गिर्द जो भी क्वेश्चन बनेंगे टॉपिक से क्वेश्चन लगभग वहीं से ही पूछे जाएंगे, क्योंकि एग्जाम के बाद दोस्तों रिजल्ट आने से पहले इसका नॉर्मलाइजेशन होगा। नॉर्मलाइजेशन में दोस्तों सभी शिफ्टों के प्रश्न को दोस्तों समतुल्य बनाया जाता है, तो उसमें दोस्तों नॉर्मलाइजेशन में कोई भी दिक्कत ना हो, समतुल्य में ज़्यादा डिफरेंस ना हो, इसलिए क्वेश्चन दोस्तों लेवल को सेम रखने का प्रयास किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक कौन बने हैं? तो ये नितिन दिनकर गुप्ता है। कौन? राष्ट्रीय जांच एजेंसी के महानिदेशक दिनकर गुप्ता है। जो लोग दिनकर गुप्ता पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बाबर ने फरगना की शासन व्यवस्था को कब संभाला? तो इन्होंने संभाला था दोस्तों 12 वर्ष की आयु में चौदह सौ चौरानबे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक 2020 वेट लिफ्टिंग, थोड़ा सा आप डीपली मतलब अंदर से पूछा गया, में रजत पदक किसने जीता? क्लियर किया दोस्तों वेट लिफ्टिंग लिख के, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों मीराबाई चानू। आप लोग जानते हैं दोस्तों टोक्यो ओलंपिक 2020 में टोटल सात पदक आए हुए थे। एक पदक स्वर्ण का था, दो पदक दोस्तों रजत के थे और चार पदक कांस्य के थे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, और इस शिफ्ट का दोस्तों यानी कि फोर्थ शिफ्ट का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है दोस्तों मेमायार अनफिनिश्ड ऑटोबायोग्राफी की लेखक लेखक हैं तो दोस्तों अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा है। तो ये थे दोस्तों थर्ड व फोर्थ शिफ्ट के जीके जीएस और करंट अफेयर्स के प्रश्न जो मुझे प्राप्त हुए। हम लोगों ने इसको सॉल्व किया दोस्तों और टॉपिक को भी समझने का प्रयास किया। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस के साथ। Thanks for watching.